Myself Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि कोविड 19 के चलते हुए स्थिति बहुत ज़्यादा भयानक हो चुकी है, बहुत ज़्यादा परेशानियां हमें सहनी पड़ रही हैं और अगर जो देखा जाए तो जो देश की स्थिति है वो बहुत बहुत बद से बदतर हो चुकी है। और ऐसे में बात आती है परीक्षा की, सीटेट की, कि सीटेट का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। इसको लेकर स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा संशय में हैं। और मेरे पास जब कॉल्स आई, स्टूडेंट्स की मैसेजेस आए और उन्होंने मुझसे पूछा कि सर आप प्लीज़ इसके बारे में कुछ बताइए, तो मैंने ये निश्चय किया कि मैं ज़रूर इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि परीक्षाएं आपकी होनी है या नहीं होनी है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे इस चैनल पर डॉक्टर सचिन गोस्वामी इंग्लिश के नाम से जो मेरा ये चैनल है, इस चैनल पर सीटेट की मैंने इंग्लिश को लेकर 10 से 12 वीडियोस दोस्तों बनाई हुई हैं। अगर आप उन 10 से 12 वीडियोस को आप अच्छी तरह से तैयार कर जाते हैं तो मैं कहता हूं कि इंग्लिश में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, चाहे वो प्राइमरी लेवल की हो या फिर अपर प्राइमरी लेवल की हो, तो इंग्लिश लैंग्वेज पेडागॉजी जो है वो आपकी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। आप उनको ज़रूर स्टडी कीजिए। उसका लिंक भी मैं इस जो वीडियो है इसके कमेंट बॉक्स में मैं दे दूंगा। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि CTET JULY 2020 का जो एग्ज़ाम है वो होगा या नहीं होगा। देखिए, सबसे पहली बात, जैसा कि आप जानते ही हैं कि स्थिति बहुत ख़राब है और ऐसे में जो सीटेट है उसका भी कोई नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आ रहा है। लेकिन सूत्रों के हवाले से ये पता चला है कि जल्द ही, ये मान के चलिए कि हो सकता है कल या परसों में ही, विद इन वन और टू डेज जो सीटेट है वो एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट करने वाला है। और ये भी पता चला है कि जो अनाउंसमेंट होने वाली है ये होने जा रही है सीटेट के एग्ज़ाम्स की पोस्टपोन को लेकर। मतलब जो डेट है वो अभी और आगे खिसक सकती है, ऐसा सुनने में आ रहा है। तो दोस्तों, लेकिन ये आपको पता ही है कि ये ऑफिशियल नहीं है अभी, लेकिन ऑफिशियल हो जाएगी ये बात। इस बात के 90% चांसेस हैं, क्योंकि अगर जो हम स्थिति को देखें यहाँ पर, अगर जो हम भारत की स्थिति को देख रहे हैं तो यहाँ पर ये रिस्क गवर्नमेंट नहीं लेगी, सरकार ऐसा रिस्क नहीं लेगी, क्योंकि इसमें क्या है, सरकार को बहुत कुछ सुनना पड़ सकता है अगर जो स्थिति खराब होती है, और सुनना ही नहीं, देश की हालत बिगड़ जाएगी अगर जो केसेस इस तरह से होते हैं। क्योंकि आपको पता ही है कि सीटेट का एग्ज़ाम्स जो है एक छोटी मोटी परीक्षा नहीं है, कितना बड़ा ये एग्ज़ाम होता है और इसके लिए बहुत एक प्रबंध किया जाता है पूरा। तो ऐसी सिचुएशन में अभी चांसेस नहीं लग रहे हैं कि अभी परीक्षाएं होंगी, तो स्थगित होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो लेकिन मैं एक बात आपसे कहना चाहूँगा कि आप अपना जज्बा मत खोइए, जो आपकी एक लगन है, जो मेहनत आप कर रहे हैं, उसको मत खोइए। आप पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, अच्छी तरह से तैयारी करते रहिए, क्योंकि जो नॉलेज है वो बेकार नहीं जाती। एग्ज़ाम आपका जब भी होगा तब वो परीक्षा में आपके काम आएगी। तो ये जो ज्ञान है आपका ये बेकार नहीं जाने वाला है। तो दोस्तों मेहनत में लगे रहो, तैयारी अपनी अच्छी तरह से करते रहो और परीक्षा जब होगी हो जाएगी। लेकिन अभी जो चांसेस लग रहे हैं वो चांसेस ये लग रहे हैं कि जो ये परीक्षा है ये स्थगित की जाएगी, ये इसको पोस्टपोन किए जाने के 90% चांसेस है साथियों। तो उम्मीद है कि ये परीक्षाएं अभी नहीं होंगी और ये भी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और जो मैं आपके लिए तैयारी करा रहा हूँ सीटेट इंग्लिश की, उसकी वीडियोस भी आप पूरी जाकर देखिए। Thank you very much. Your.